ग्यानी जक्तार सिंग जाचक दिपुस्तक सर्बोतम ता सिरीगुरु गरन्ठ साहब जी दे पहले लेख दा अगला पार सिरीगुरु गरन्ठ साहब जी महराज वेखे ब्रह्म ग्यानी दे लच्छन वर्नन करदें लिखिया गया है के जमें हवा राजे ते कंगाल नूँ इकोजी लग दी है किसे तरह नदा कोई विद्करा नहीं कर दी तिमें ब्रह्म ग्यानी दे अंदर सब वल इकोजी नजर नल तकन दा सुबा हुन दे कारण के उदे मान चे चानन हो जान दे के जमें तर्ती उतियकाश सब थाईं व्यापक है तिमें अकाल पुरुक परमात्मा विश्विच हर था मौजूद है गुर्वाखन ब्रह्म ग्यानी के द्रिष्ट समान जैसे राज रंक को लागे तुल पवान ब्रह्म ग्यानी के मन होई परगास जैसे ता रूप राकास ब्रह्म ग्यानी निक्खसमियां दा खसम है उज समना जीआदी कसमान सहायता कर दे उस सारे द्रिष्ट मान जगतनू अपना समझ दे मुक्धी गले के ब्रह्म ज्यानी दे रूप विच्दा परमेशर आपी प्रतक तौर्थी विच्चर्या हुंदे क्योंकि ऐसे मनुख दी शक्सियत रब्भी गुणानाल पर पूर हुंदे ब्रह्म ज्यानी अनात का नात ब्रह्म ज्यानी का सब उपर हाद ब्रम ज्यानी का सगलाकार ब्रम ज्यानी आप नरंकार पगत कबीर जी दा कथन है कि इस ब्रम ज्यानी दे ब्रम ज्यानियां द्वारा परगट कीते ब्रम ज्यान अथुआ ब्रम विचार दी रोश्नी विच कीती परमेशर दे नाम दी चर्चा ते सिफ्थ सला मनुखनू सचे सुच्चिय चारवणा सम द्रिष्टा ते संतोखे बणा के मानव सेवाच परविर्थ कर दिन दिये उन्हों यकीन बन जन्द है के सारे जीवान चोही प्रभु वासरिया है जो मेरे अंदर वासरिया है ते असी सारे उस वल्लों बक्षिश्वं यांदात्ता ही वर्त रहे हैं पगत जी नेवी सपष्ट केता है के जड़ा इंसान सारे संसार्च प्रभु नू एक समान पच्छान लेंदा उदी द्रिष्टी विच्चों उच नीच ब्रह्मन शुदर ते मोमन काफर आधिक दे वितकरे ते आधर निराधर दे अंतरे खतम हो जान्दे हन। उना दे अम जी मान अमान व्यापिक राम सगल समान अर्थात जिड़ा मनुक्तियान पूर्वक अगम परमात्मादी सिफ्ट सला कर दे इस सिफ्ट सला दी बरकत नालो सारे संसार्च उस प्रभु नू एक समान पच्छान दा है वेखदा है ना उनू कोई नीवां देस्ता है ना कोजे हुन दे हन क्योंकि उनू सारे जीवांच परमात्माई व्यापक दिस्ता है चौदस चौदै लोक मजहार रोम रोम में बसे मिरार सत संतो का तरो तयान कथनी कथिये ब्रह्म गयान अर्थात हे पाई प्रभु जी सारी स्रिष्टी विच स्रिष्टी दे जर्रे जर्रे करो ताके उदे सही रूप दी सूज बनी रही ए यकेन लिया के के उप्रभु तो अड़े अंदर वासरे है ते सब जीवांच वासरे है दूजियां दी सेवा दी ते जो कुझ प्रभु ने तो अनूदत है ओस्वेच राजी रहन दी सुर्थ पकाओ अजया लिखन वेच पामे कोई चे जक नहीं है के साड़े जिना बजूर्गा ने मनुखी सब्यता दे मुडले काल चे जदोंके अजोकेट अंगदी लिखन सुमगरी आवा जाई विचारां दे अदान परदान ते रोश्नी आदिक दे साधना दी बहुत वड़ी काड सी मन रुखतान विशव पर से दो परोकत ग्रन्थां दी ए नीवड़ी जो साहितिक देन देती है उना दी इसकालना अगे हरे एक बुद्धी वांदा सिर्चों को जान दे है पर जदों इना विच्चों हेट लेखे अर्थपाव रख दिया रचनामा पड़न सोनननों मिल दिया जिनाच स्रिष्टी करता प्रभुनु एक देसी मन्दियां किसे ने समुंदर शेशनाग दी सेजाते स्वाया हुए है किसे ने उनु चोक्के मनुखी अबादियां तो दूर अकाश्च खास सिंगासंते बठाया हुए है किसे विच तार्मी क्रेबर वलों अपणी मजबी गिनती वदाउन वले चूठे ते सुआर्थ परे बहश्ती लारे आंदा वर्नने ते किसे च मजब जाद कोलते नसलिया दार हुथे मानवी वितकरे आंदा एलान किता गया है किसे विच्चों सिर्जनहार प्रभुदी सिर्जनात्मक शक्ती इस्तरी नाल दुर्विहार दी सिख्या मिल दी है ते किसे च कामेक ते मारू रूचियां दा अत नीमा पर दर्शन कीता गया है तदों ता विबेक बुद्धी रखन वाले हरे चिंतक दे सान मोखे स्वाल खड़े हो जांदी हन कि इना ग्रंथां द्वारा मिलन वली सिख्या नू कि अजोके योग दे किसे सब्यक चिरत्रवान नैतिक गुण संपन ते शांती पसंद विकास शील आश्टर दा दर्श बणाया जा सकते हैं। बर्या होंदा है कि हो सकदा है ये रचनावा मूलक रूप वेच साड़े तक ना पहुंचिया होन। क्योंके सिरीगरु ग्रंथ साब जीतों इलावा हूर सारे तार्मी ग्रंथ कई कारना करके मूलक ग्रंथ करता कारां जा बानी कारां वलों उन्हादी अपनी जिन्दगी विच नहीं लिखे जा सके जोके मुनुखता लेक दुर्पा घी कटना है शायद एही कारण है कि इना ग्रंथानों मननवले सजन स्पेस योग दी तीखन द्रिष्टी दी मारतों बचन ले कैतम की यांदा सहारा ले रहे हन ते कैस याने ना विच चुप चाप परिवर्तन क करी जा रहे हन ताके समे देहानी बढ़िया जा सके पामे के अजयी कारवाई एस सचाइदा पर तक परमान बन दी है कि मनुखी कल्यान ले ए रचनावा सरब देशी सरब काली ते मानुहितकारी नहीं हन जिवे समाजिक वितकरा ब्रह्मनों अस्य मुखमासीद बाहू राज क्रित उरूत अदसे युदेश्य पद भयाम अजायत रिग्वेच चुलाईने अर्थ ब्रह्मन विराट रूप परमातमा देमूं विच्चों क्षत्री माहा विच्चों वैश जंगा चोत शुदर पैरांतों जन्मे एस लोकी मनुसिमरती द्वारा वर्न वंड का रंदा अधार बनिया जिने पार्ती समाजनू लिरो लिर करके सदियां पर गुलाम बनाई रख्या ब्रह्मन पावे अयोग ही होवे तरम परवक्ता अर्थात नियायधीश बन सकदे शुदर पावे योग वी क्योना होवे नियायधीश नई बन सकदा इवी मनुसिमरती चे जे जात ते ओदा नाम लेके कोई कोड़ा बोल बोले ता अगनाल तपाई होई लोहे दी लाल होई दा सुंगल लंबी किल ओस शुदर दे मुच गड़ देनी चाही दिये ये वी मनुसिमरती चे और दा निरादर इस्तरी शुदर कुते दे काविच असत पाप दे अंदकार वि जाती संहार सड़े चारो पास से दस्यू जाती है ए जग नहीं कर दी कुझवी मन्धी नहीं है ए अनुवरित ते अव मानुश है हे शत्रू हन्ता इंद्र तुसी एस दा नाश करन वले हो दास दा वी विनाश करो दास ते दस्यू जातिया पारद्दे मूलनिवासी सान बा हे इंद्र तुसाने पंजा केवल पंजा हजार काले लोकानू मारया है रिगवेच हे इंद्र तुसी सारे ओ लोग जो आरिया नहीं सान समापत कर देओ एवी रिगवेच है कामक रुचियां दा परदर्शन हे देवते ओ एस आदमी दे लिंग वेच कोडे विछेरे बकरे बैल ते संडे दे लिंग दी तरा शक्ती पार दियो अथर वेच हे गौतम इस्त्रे जाती अगन है ओदा गुप्त अंग ही इंधन बालन है गुप्त अंग ते उग्ये होई वाल तुमा है योनी जवाला है लिंग परवेश अंगार है ते कामान अंध ही चिन गारिया है ब् द्रिष्टी जदों इक रोंदी कुरलोंदी होई नसरानी आरत अपनी लड़की जड़ी किसे दिमागी रोगनाल पीड़त सेनू लेके अरोगता दी आसनाल हजरत इसा जी पास सहायताली बेंती करन वास्ते आई उन्हाने फुर्माया रबने मैनों इसराइल दियां खुराग कुत्यान उखवाई जाए औरत ने जदों तीसरी वार फेर बेंती किती महराज ये ता सच्च है पर कुत्यान वी ता मालकां दी खुराग चो बचे होई टुकडे नसीब हो जान दे हनु खजरत जी ने आखरी जवाब देता है प्यारी औरत असल चो तुम बहुत प्रोसा रख दिया है यसले तेरी मुराद पूरी होएगी अंजील मार्क विच्चो लिया गया है पुर्ष बरदानता अल्ला ने पुर्ष नू नारी तो स्रेष्ट बणाया है क्योंके पुर्ष अपनी संपक्ती खर्च के औरत दी सेवा संबाल कर दे है चंगी औरत मर्द दी आज्याकार हुंदिये जेडी औरत मर्द नाल बेवफाई करे उनू फिट कारो उनू इकल्या सोवाओ ते कुटो जेडी आज्याकार हुए उदा विरोध ना करो कुरान विच्चो है गुलामी ते वेश्वापुना जेडी तो अड़ी गुलाम लड़की संसार्च पव बाव हेठ जेया करवी लेंदिया तावी अल्लावनू माफ कर देगा कुरान चुलिया जलंदर तो परकाशत होन वाली पीम पत्रिकादे संपादक एल आर बाली ने अपनिया लिखतांचे जिकर कीता है के ब्रह्मनी दृष्टी वेच अच्छूत मने जान वाले सत करोड़ पर्मानिक नेताति परसिद्विद्वान डॉक्टर अंबेदकर जी ने उपरोकत के समधिया रचनावां पढ़के अपने एक विख्यान विट किदरे हेठ लेके शबद कैसा जिन पुस्तकों को पवित्तर गरंद कहा जाता है वे ऐसी जाल साजियों से परिपूरण है जिन की रचना पक्षपात पूरण है और जिनका लक्ष और पर्योजन है कप्ट और छल प्रंतु सरदार नरैन सिंग दी पुस्तक मेरा जीवन पंथ दे ते साहित रुची मुताबक डॉक्टर अंबेदकर दी जिन्दगीच सान 1935 दे दर्मियान अजया समावी आया जदों उने स्पष्ट ते खुली इच्छा परगट कीती के जेकर देश दे सारे अच्छूत सिख बाण जान तो जात पाद दी हजारां वर्यां दी गुलामी तो चुटकारा पास अग दे हन। अपने पती जेन्वम रिच्छ काके सिंग सजाया। डॉक्टर अंबेदकर नल होई गलबा दे फल्स रूप श्रोमणी कमेटी दी अगवाई विच पच्छडियां जातानू उचेरी विद्या देन वास्ते बंबाई विखेक खालसा कॉलेज वी खोले आ गया तो दी पतर क जनता परकाशत करन वास्ते एक निज्जी प्रेस वी लगवा देता। पर एपक बिल्कुल स्पष्ट है कि उस्वेलेता को समझ गया सी कि तर्म ग्रन्था जो सिरी गुरू रंसाब जी महराज ही इकजई इलाही रचन है जिड़ा तर्म ग्रन्था प्रती मेरे वल्लों मिथे उपरोकत दोशां तो मुकत है उन्हों चंगी तरह निश्चा हो गय सिरी गुरू रंसाब जी ही इक को एक ऐसा तर्म ग्रन्थ है जिदे फल्सफेदी रोश्नी जियोन वाले सिखांच मिलके उदे करोडा अच्छोत प्रा ब्रह्मन वल्लों कायम किती दलित वस्था विच्चों मुकत हो के अपना पवेखु जला कर सकते हैं उस सिर्दारी दा जीवन जी सकते हैं तन वाद